train में देखिए हम लोग सब लोग सफ़र करते हैं, लेकिन ticket जो है कहीं कभी कभी ऐसा स्थिति हो जाता है कि ticket हमको मिलता ही नहीं है। तो हम ऐसा एक तरीका बता रहे हैं आपको और कि भैया ticket आपका एकदम confirm मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, और कोई दूसरा उपाय ही नहीं है। ऐसा तरीका बता रहे हैं, और वो भी आपका IRCTC app के माध्यम से। आपने शायद ये फीचर देखा होगा, लेकिन इसके बारे में जानता बहुत कम लोग हैं, ठीक है। अभी अभी मैंने इसके बारे में इंफॉर्मेशन लिया है और इसके बारे में आपको जो बता रहा हूँ बहुत ध्यान से आप देखिए, ठीक है, छोड़िएगा। तो जो ऑप्शन के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये ऑप्शन है, ये देखिए क्या लिखा हुआ है। ये ऑप्शन है book only if confirm berth are allotted, ठीक है, एलोकेट। इसका मतलब क्या होता है बहुत लोग जानते ही नहीं हैं। देखिए इस ऑप्शन को book only if confirm berth are allocate, इसको अगर आप चेक कर देते हैं ये ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन को, तो फिर जो है ticket जब आप book करोगे तो आपका confirm ticket होगा तभी मिलेगा। अब इसका ज़रूरत क्या पड़ता है ये थोड़ा समझ लीजिए। ज़रूरत पड़ता है तब जब होता है ticket की संख्या कम। अब मान लीजिए पटना से दिल्ली आपको जाना है और आपको पता है पटना से दिल्ली जाने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा है। अगर अवेलेबल में 10 गो ticket दिखा रहा है, मान लीजिए यहाँ पर अगर मान लीजिए 10 गो ticket दिखा रहा है, लेकिन आप ticket जब book करने के लिए जाइएगा, ticket book करते करते 10 ticket कब जीरो हो जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा, समझा। अब इसमें दिक्कत क्या हो जाता है कि confirm ticket अगर आपको लेना ही है तो ये ऑप्शन अगर चूज कर लीजिएगा तो आपको कैंसिलेशन से का जो चार्ज कटता है उससे बच जाइए। क्योंकि मान लीजिए अगर ticket 10 को है और book करते करते ये जीरो हो गया, आपका ticket waiting में चला गया, तो जब आप कैंसिल करोगे तो आपको कैंसिलेशन चार्ज देना पड़ेगा। लेकिन अगर ये ऑप्शन सेलेक्ट कर लोगे तो बैंक से पैसा तो आपको पूरा कटेगा, लेकिन पूरा का पूरा पैसा रिफंड आपको कर दिया जाएगा, क्योंकि आपका ticket book नहीं हुआ, आपका PNR number generate नहीं हुआ। अगर PNR number generate नहीं होता है तो पैसा आपका पूरा का पूरा रिटर्न हो जाता है। और दूसरा फ़ायदा बताते हैं इसका, ये जो ऑप्शन है book only if confirm berth are allocate, इसका दूसरा फ़ायदा ये है कि अगर आप तत्काल ticket book करते हो, तो वहाँ आपको पता है कि कितना तेज़ी से ticket जो है लूटा जाता है। अगर आप पटना से दिल्ली का तत्काल book करो तो मान लीजिए दिखा रहा है ticket का संख्या 70, मान लीजिए 70, तो book करते करते कब जीरो हो जाएगा आपको पता नहीं चलेगा, ये जीरो हो जाएगा, समझे। अब उस आपका जो है ticket जो आप तत्काल से पैसा लगा के करवा रहे हो, लेकिन वेटिंग में चला जाएगा आपका ticket. तो वैसी स्थिति में जब आप कैंसिल करोगे तो आपका जो है चार्ज लग जाएगा, समझे, कैंसिलेशन, समझे। तो ये भी एक प्रॉब्लम है, इसलिए ये ऑप्शन इसीलिए दिया गया है कि आपको एकदम कसम खा के बैठे हो कि खाली confirm ही ticket लेना है आपको, तो ये वाला ऑप्शन आपको जो है सिलेक्ट करना होगा। अगर ticket book हो गया, सीट मिल गया तो ठीक है, नहीं तो पैसा ज़रूर कटेगा आपके बैंक से, लेकिन वो पूरा का पूरा पैसा आपको रेलवे रिफंड कर देगा। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यही है, और ये बात बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, इसीलिए मैं आपको बता रहा था। समझ में आया? तो दोस्तों और भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।